प्रैक्टिस के बाद हमेशा एक रिक्रेशनल गेम जरूर रखें जिससे बोड़ी रिफ्रेश हो जाया फिर से और उसी परिपेच्छ में आज खोखो गेम कराया जा रहा है बच्चों के अंदर एक्टिवने खाती है और ये बहाँ बच्चे इंजवाय भी करते हैं और जो सरीर की सारी ठकान रहती वो आपकी मिड़ जाती है इस रिक्रेशनल गेम खेलने के बाद है और बहाँ खोखो गेम एक टीम भागती है और दुसरे टीम के बंदे उसे पकड़ते हैं एक लाइन से बैठा जाता है और जो बैठे रहते हैं उसमें ही अपने टीम वाले खो बोलके उसको दूसरे पार्टनर को चुने के लिए प्रेरित करते हैं और ये खोखो का बर्या गेम और ये चुआ धूरिया ने अपने पार्टनर को कि जाओ और पकड़ो विपच्के टीम के पार्टनर को अगर लेफ साइड बैठता है तो दूसरा पार्टनर राइट साइड इधर उधर के परिपेच में बैठाया जाता है टीम को और एक पार्टनर खड़ा रहता है स्टीम का और उधर से जो भी लोग आते हैं उनको वो पकड़के आउट करता है चू के आउट करता है ऐसा भी कह सकते हैं वो देखिए चुआ और जिस साइड चलने लगो उसके विपरीत नहीं दोड़ सकता है यह देखिए अगर दूसरी तरफ दोड़ेगा एक साइड जाके तो पार्टनर दूसरी तरफ नहीं जाएगा टच वार्टन जाएगे पैसा पार्टन करता है अगर आएगे डिखेए अब जाइगा जिए आटी तरफ एक जाएगा जाएगे जाएगे